सोलन जिला प्रशासन करोना को लेकर हाई अलर्ट पर है जिसके चलते सोलन में संक्रामक रोग करोना को लेकर हाई अलर्ट पर है जिसके चलते सोलन में संक्रामक रोग करोना को लेकर हाई अलर्ट पर है जिसके चलते सोलन में संक्रामक रोग करोना को लेकर हाई अलर्ट पर है जिसमें अस्पतालों में विभिन प्रितक बाट सापित के अर्दिय गए हैं। आ रहा है तो उसे 14 दिनों तक क्वाट्राइन केंद्रों में रहना पड़ेगा। अगर बेविदेश से आने वाली बात जिला प्रशासन चे शुबाता है तो इसे एपिडेमिक एक्ट के तहट बाध्य भी किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि अगर कोई ब्यक्ती शोशल मीडिया या अन्यमाध्यन से करोना को लेकर अबाहे फैलाता पाया गया तो उसके खिलाब भी सकत कारवाई अमल में लाए जाएगी। उपैक चोलन ने शेहरबासिं से आगरे किया है कि भीडवार बाले क्षेतर में ना जाएं और अपने हाथ समय समय पर साबुन से साफ करते रहें। जो आइसोलेशन वार्ड तयार हैं और जहां तक लोगों को एक सोशल मीडिया में जो डराने आने का है कि बहुत ही ज़्यादा संसेशन स्तर्क राने के आवशक्ता है डरने के आवशक्ता नहीं है जैसे विदेश से आया है वो कॉरंटाइन में 14 दिन के रहें क्योंकि इसक उसको उसी जगह पर उसको रखा जाएगा हर एक आदमी को सुनी चित है कि वो अपनी सूचना देगा कि मैं विदेश से आया हूं और एफेक्टिड आदमी अगर सूचना नहीं देता है कि उसको बाद्य भी किया जा सकता है तो इसमें हमारे पास औरड़ी है कि अगर ये जादा है कि हम आइसोलेशन वार्ड के अधिरिक्ट हमने जेला सोलन में हर एक सबडिविजन में ये कारवाई चले कि एक बिल्डिंग जो है क्वारंटाइन के लिए अगर हमें जादा स्केल में जोत पड़े हैं वो हमने आइ झालो चे बिल्ड़ेशन वे ज़र एसफ बार बार दादावी में जोते हैं झालो है